Welcome to my YouTube channel Bseb Board Online Classes. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Urdu सब्जेक्ट से पहला चैप्टर। ठीक है दोस्तों, हिस्सा शायरी नज़म से पहला चैप्टर है दोस्तों حمد خدائے عزوجل। ये इसका जितना भी ऑब्जेक्टिव है आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव जितना है इसका पहला चैप्टर का आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो आप लोग ये वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और अपने दोस्तों मित्रों में जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। देखिए पहला सवाल है दोस्तों, शबनम कमाली कब पैदा हुए? तो देखिए पहला ऑप्शन में दिया हुआ है 1920 ईस्वी, 1925 ईस्वी, 1930 या 1938। तो दोस्तों इसका जवाब यानी आंसर होगा 1938 ईस्वी। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर ये वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो नंबर क्वेश्चन हमारे पास दिया है दोस्तों, शबनम कमाली कहाँ पैदा हुए? ये दिया था कब पैदा हुए यानी कि तारीख सन ईस्वी बताया, उसके बाद ये पूछा जगह का नाम। ठीक है, शबनम कमाली कहाँ पैदा हुए? तो चलिए आपको ले चलते हैं इसका जवाब की तरफ। तो देखिए दोस्तों, इसका पहला ऑप्शन दिया हुआ है सीतामढ़ी, बी में है पटना, सी में है औरंगाबाद और डी में क्या है दोस्तों आगरा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए अलिफ बे और जीम दाल करके दिया हुआ है, लेकिन हम ए बी इसको मान रहे हैं। ठीक है, ताकि आप लोग को समझने में आसानी हो और जल्दी जल्दी से आपको बता भी सकें। तो दोस्तों इसका जवाब होगा अलिफ सीतामढ़ी। चलिए आगे देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों तीन नंबर आपके सामने है, शबनम कमाली का इंतकाल कब हुआ? ठीक है, तो दोस्तों पहला ऑप्शन में दिया है 2005 ईस्वी, बी में है 2006, सी में है 2009 और डी में है क्या है 2010। ठीक है, तो इसका जवाब आपका सामने दिया हुआ है 2006 ईस्वी। चलिए चार नंबर क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। तो दोस्तों चार नंबर इसका क्वेश्चन है, कायनात की तखल्लुस तखलीक। ठीक है दोस्तों, तखलीस किसने की? ठीक है, थोड़ा क्वेश्चन में ए, गलत हो गया है तो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। कायनात का कायनात की तखलीक किसने की? तो दोस्तों पहला दिया है वली, बी में नबी और जी में क्या है खुदा और डी में है बादशाह। तो दोस्तों इसका जवाब होगा खुदा। क्या होगा जवाब यानी आंसर होगा खुदा। सब कुछ का मालिक खुदा है, इसलिए इसका राइट आंसर खुदा होगा। चलिए देखेंगे पांच नंबर सवाल की ओर। पांच नंबर दोस्तों हमारे पास सवाल है, इंसान की मुश्किलों को कौन हल करता है? ठीक है, इसका भी राइट आंसर देखिए क्या होगा। अलिफ में दिया है खुदा पाक, बी में है बादशाह, जी में है नबी और डी में क्या है सूफी। तो दोस्तों जवाब में इसका होगा खुदाए पाक। चलिए सब कुछ का मुश्किलों को हल करने वाला खुदा यानी अल्लाह ताला है। चलिए आगे देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों छः नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, शबनम कमाली ठीक है, शबनम कमाली का असल नाम क्या है? असल नाम उनका बताना है। पहला में दिया है मुस्तफ़ा हसन, बी में है मुस्तफ़ा रजा और जी में है अली हसन और डी में क्या है दोस्तों मजहर इमाम, मजहर इमाम। तो दोस्तों इसका जवाब होगा मुस्तफ़ा रजा। क्या होगा? शबनम कमाली का असली यानी कि ओरिजिनल नाम क्या था? मुस्तफ़ा रजा। चलिए सात नंबर क्वेश्चन की रूबरू कराते हैं। देखिए सात नंबर जो क्वेश्चन है हमारे पास, शबनम कमाली की कौन सी नज़म आपके निसाब में शामिल है? ठीक है, जो हमद खुदाए और ज़ुज़ल है, यही एक किताब है, इसमें कौन सा नज़म इनका शामिल है? पहला दिया है ऑप्शन हमद खुदाए अज़ुज़ल, ठीक है, बी में क्या है हमद खुदाए खुदाए रहमान और जी में क्या है हमद खुदाए रहीम और दाल में है उनमें से कोई नहीं। ठीक है, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जवाब में देखिए हमद खुदाए अज़ुज़ल।
गज़ल।
तो दोस्तों देखिए आठ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, शबनम कमाली ने अपनी ज़िंदगी का बिस्तर हिस्सा किस साये में सर्फ किया? ठीक है, पहला ऑप्शन देखिए क्या दिया है तबलीग मजहब और बी में है तबलीग खुदा, तबलीग रसूल और डी में क्या है तबलीग इस्लाम। तो दोस्तों शबनम कमाली ने इनका जवाब होगा बेहतर हिस्सा जो बिस्तर हिस्सा था उनका वो तबलीग इस्लाम के लिए उन्होंने अपना ज़िंदगी बिताए हैं। चलिए आगे देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों नौ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, शबनम कमाली का ताल्लुक किस रियासत से था? ठीक है, किस रियासत से था? उड़ीसा से, बंगाल से, बिहार से, यूपी से। तो इसका राइट आंसर बिहार से। बिहार के ही रहने वाले थे, यानी कि ताल्लुक उनका रिश्ता था बिहार से शबनम कमाली का। आप लोग समझते चलिए ताकि आपको ऑब्जेक्टिव याद करने में कोई परेशानी ना हो। देखिए दस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, शबनम कमाली का तखलीस क्या है? ठीक है, पहला ऑप्शन दिया है असद, बी में है मोमिन और जी में क्या है हसरत और दाल में है दोस्तों शबनम। जो तखल्लुस है वो यानी कि नाम को पहले क्या यूज करते थे, क्या लगाते थे, ठीक है, तो सब उनका तखल्लुस, ठीक है दोस्तों आप लोग समझ ही रहेंगे। तो जवाब में होगा दोस्तों शबनम। क्या यानी कि नाम के पहले वो लगाते थे तखल्लुस जिसको बोला जाता है, उसे क्या होगा शबनम लगाते थे। चलिए आगे देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन। दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, नात पाक में किसकी तारीफ बयान होती है? ठीक है, अब अलिफ में दिया रसूल पाक, बी में है खुदाए पाक और जिम में दोस्तों मन कबत, ठीक है मन कबत और दाल में है दोस्तों मनाजत। ठीक है, तो आप लोग इसका राइट आंसर होगा किसका जिक्र किया जाता है नात में? तो दोस्तों नात में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ किया जाता है, उनका बड़ाइयों को बयान किया जाता है नात में, उसी को नात बोलते हैं। चलिए आगे रखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन दोस्तों, बारह नंबर क्वेश्चन हमारे है अरूज के मानी क्या है। अरूज के माने बताना है तो पहला ऑप्शन दिया है दुनिया, बी में है तारीफ, जिम में है तरक्की और दाल में है दोस्तों ख्याल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा, जवाब में देखिए क्या होगा, तरक्की। क्या है, अरूज के माने तरक्की होता है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, बेनवा के माने क्या है, तो इसका ऑप्शन दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, अंधेरा, बी में है खामोशी, जिम में है दोस्तों रूह और दाल में क्या है इबादत, और इसका राइट आंसर होगा खामोशी। तो दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए क्या है, तो क्वेश्चन है दोस्तों बेनवा की माने, ठीक है, बेनवा की माने क्या होगा, ऑप्शन नंबर देख लीजिए, आपका राइट आंसर होगा बेनवा के माने खामोशी। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों हिस्सा शायरी नज़म से जितना भी ये पहला चैप्टर था, حمد خدائے عزوجل का जितना भी ऑब्जेक्टिव था आपको हम बता दिए, ठीक है। इससे ज़्यादा ऑब्जेक्टिव इसमें नहीं है, इससे ज़्यादा आपसे पूछे भी गए नहीं, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन, ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। अगले वीडियो में दो नंबर चैप्टर मिलेगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करना ना भूलेंगे। Thanks, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।